क्या आप भी मेरी तरह पुराना E rickshaw पे पांच Battery का कनेक्शन करके आप अपने E rickshaw का माइलेज को ज़्यादा करना चाहते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो फिर आज की इस video को आप कंप्लीट जरूर वॉच कीजिए, क्योंकि आज की इस video पे मैं आप लोगों को E rickshaw पे 5 Battery का कनेक्शन करके दिखाने वाला हूँ। काफ़ी दिनों से मुझे कमेंट मिल रहा था E rickshaw पे 5 Battery का कनेक्शन किस तरीके से करना होता है, इस टॉपिक के ऊपर मैं एक वीडियोस अपलोड करने के लिए। सो फाइनली आज की इस video पे मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ E rickshaw पे 5 Battery का कनेक्शन किस तरीके से करना होता है। इसीलिए आज की इस video को आप कंप्लीट जरूर वॉच कीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गोपाल। आज की इस video को शुरू करने से पहले हम आप सभी को एक ही बात बोलेंगे कि आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट करना ना भूले, क्योंकि इससे भी अच्छा अच्छा वीडियो हम आगे भी लाते रहेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने पांच Battery रखा हुआ है। सबसे पहले मैं आप सबको दिखा दूँ, ये जो कंट्रोलर आप देख सकते हैं ये हमारा 1500 वाट की कंट्रोलर है और ये 5 Battery यानी 60 वोल्ट की कंट्रोलर है। ये हमारा e loader है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा दूं इस e loader की मोटर को। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस e loader पे जो मोटर की यूज़ किया गया है ना, वो भी हमारा 1500 वाट 60 वोल्ट की मोटर है। तो चलिए एक बार मैं आप लोगों को ये मोटर को भी अच्छा से दिखा दूं। तो आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा सा एक मोटर है और ये e loader है जिस पे आज की इस video पे मैं आप लोगों को 5 Battery का कनेक्शन करके दिखाने वाला हूं। मैं आप सबको बता दूं इस e loader पे ना आपको गियर लीवर देखने को मिल जाते हैं जिसमें हाई और लो की फंक्शन दिया गया है और इसी के साथ में आपको एक हैंड ब्रेक मिल जाते हैं। और ये जो e loader है ना, ये हमारा आहना कंपनी का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस e loader पे मैं बैटरी को पहले से ही रखा हूँ ताकि ये जो वीडियो है इस वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। और अभी मैं आप लोगों को इस e loader की जो बैटरी का कनेक्शन है वो सबसे पहले दिखा दूँ। यहाँ पे आप हमारे सामने देख सकते हैं नेगेटिव और कंट्रोलर की जो नेगेटिव है वो वाला नेगेटिव तार को मैं इस बैटरी की पोल में नट बोल्ट के ज़रिए लगाने वाला हूँ। आप देख सकते हैं ये जो तार मैं जोड़ रहा हूँ ये हमारा कंट्रोलर से जो मेन नेगेटिव वोल्टेज जाते हैं वो वाला तार को मैं बैटरी की नेगेटिव में जोड़ा हूँ। और बैटरी की नेगेटिव की ऑपोजिट पोल जो होता है वो हमारा पॉजिटिव पोल होता है। इस पॉजिटिव पोल पे हम लोग एक शॉर्टिंग तार नट बोल्ट के जरिए लगा देंगे सबसे पहले। तो चलिए इसको भी हम लोग एक शॉर्टिंग जो तार होता है उसको नट बोल्ट के ज़रिए लगाते हैं। और उसके बाद हम लोगों को ज़्यादा कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। अभी जो हम लोग पॉजिटिव पोल पे लगाए हैं इस शॉर्टिंग तार को ना दूसरा बैटरी की नेगेटिव पोल में जोड़ेंगे। तो चलिए ये जो तार है शॉर्टिंग तार, इसको हम दूसरा बैटरी की नेगेटिव पोल पे नट बोल्ट के ज़रिए लगा लेते हैं। आज की ये जो वीडियो है ये वीडियो लंबा ज़रूर है, लेकिन आप अगर कंप्लीट वॉच करते हैं तो बाकी में आप काफ़ी कुछ आज की इस वीडियो से सीख के जाएंगे। और जिन लोगों को पहले से ही बैटरी सीरीज करना आता है उन लोगों को मैं बता दूं, आपके लिए ये वीडियो है नहीं, सो आप इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। और जिन लोगों को नहीं पता है बैटरी को किस तरीके से सीरीज करना है, सिर्फ वही लोग इस वीडियो को देखें और बैटरी को सीरीज करना सीखे। जैसे कि अभी हम एक सीरीज तार के ज़रिए पॉजिटिव से नेगेटिव में जोड़े हैं, उसी की बैटरी की ऑपोजिट साइड में जो पॉजिटिव पोल है यहाँ से हम लोग और एक सीरीज तार लेंगे। ये वाला पॉजिटिव पे हम लोग और एक सीरीज तार नेगेटिव में जोड़ेंगे दूसरा बैटरी के। तो चलिए जल्दी से इसका कनेक्शन भी कर लेते हैं। और उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, जब भी आप बैटरी को सीरीज करते हैं उस टाइम बैटरी का वोल्टेज ज़्यादा हो जाते हैं। ये तो सभी को पता है कि बैटरी को सीरीज करने से बैटरी का वोल्टेज ज़्यादा हो जाते हैं। क्या आपको पता है बैटरी का एम्पियर जो होता है वो भी हम लोग ज़्यादा कर सकते हैं? अगर आपको नहीं पता है बैटरी का एम्पियर को ज़्यादा किस तरीके से करना होता है तो आज की इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए बैटरी का ए एच को ज़्यादा कैसे करना है। इस टॉपिक के ऊपर में अगर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं कोशिश करूंगा बहुत ही जल्द बैटरी का एम्पियर किस तरीके से ज़्यादा करना है उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियोज़ अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पॉजिटिव से नेगेटिव में जो दूसरा शॉर्टिंग तार है वो भी हम लोग जोड़ दिया है यहाँ पे। तो चलिए इस नेगेटिव के ऑपोजिट साइड में जो पॉजिटिव पोल होता है वो वाला पोल पे भी एक शॉर्टिंग तार को हम लोग अभी जोड़ेंगे। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला जो पॉजिटिव पोल है ना, यहाँ पे हम लोग थोड़ा लंबा वाला शॉर्टिंग तार को लेंगे। अभी यहाँ से पॉजिटिव पोल से हम लोग दूसरा जो बीच वाला बैटरी है इसको छोड़ के आ, तीसरा जो बैटरी है वो वाला बैटरी की माइनस में जोड़ेंगे। तो चलिए यहाँ पे भी नट बोल्ट के ज़रिए जल्दी से जोड़ लेते हैं। आज की इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद आपको कभी भी टेंशन नहीं होगा बैटरी का वोल्टेज ज़्यादा करने के लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो पे आप सीरीज करना सीख रहे हैं। और इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद आप जितना मर्जी उतना बैटरी को सीरीज करके उतना ज़्यादा वोल्टेज को कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आप सबको बता दूं, अगर आपको बैटरी का एम्पियर ज़्यादा करना है तो आज की इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं जब बहुत ही जल्द आप लोगों के लिए एम्पियर किस तरीके से बैटरी का ज़्यादा करना है उस टॉपिक के ऊपर वीडियोस अपलोड करने के लिए। तो अभी आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि बैटरी की ऑपोजिट साइड में जो हमारा नेगेटिव एंड पॉजिटिव आप देख सकते हैं, बगल में जो दो पोल है बैटरी का, ये दोनों पोल में नट बोल्ट के ज़रिए हम लोग सीरीज़ तार को जोड़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग सीरीज़ तार को जोड़ लेते हैं। आप अगर इस वीडियो की यहाँ तक आ चुके हैं, इसका मतलब आपके पास E rickshaw है या फिर आप E rickshaw का काम सीखना चाहते हैं। E rickshaw की motor controller and charger repairing हो या फिर E rickshaw की वायरिंग, अगर आप इनमें से किसी एक वीडियो या फिर सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो फिर हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइए। बहुत सारा वीडियोस पहले से अपलोड किया हुआ है। हमारे इस चैनल की ना एक खासियत है, जो भी कमेंट आता है उस कमेंट के ऊपर पे मैं वीडियोस अपलोड करने के लिए कोशिश करता हूँ। अगर आपका भी कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा बहुत ही जल्द आपके कमेंट के ऊपर मैं वीडियोस अपलोड करने के लिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आ, हमारा सीरीज तार यहाँ पे जोड़ रहा हूँ और इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ जो कंट्रोलर से निकला हुआ पॉजिटिव तार होता है, यानी बैटरी की 60 वोल्ट इनपुट होगा, वो वाला तार कहाँ पे जोड़ना है। तो यहाँ पे आप सब देख सकते हैं, यहाँ पे सीरीज तार के ज़रिए सभी पोल को मैं जोड़ दिया हूँ। अभी एक ही पोल बचा हुआ है। यहाँ पे कंट्रोलर की पॉजिटिव तार जो है वो हम लोग नट बोल्ट के ज़रिए लगा देंगे। तो चलिए जल्दी से हम लोग यहाँ पे नट बोल्ट के ज़रिए ये वाला तार यानी कंट्रोलर की पॉजिटिव तार को लगाते हैं। और मैं आप सबको बता दूँ, जब भी आप बैटरी का कनेक्शन करते हैं, लास्ट तार को जब आप जोड़ेंगे उस टाइम पे थोड़ा सा शॉर्ट सर्किट यानी स्पार्क करते हैं, तो यहाँ पे आप लोगों को डरने की कोई ज़रूरत है नहीं। तो यहाँ पे आप लोग अच्छा से नट को लगा लीजिए और उसके बाद बारह तेरह रेंज के ज़रिए ये नट बोल्ट जो है अच्छा से कस लीजिएगा। यहाँ पे लूज कनेक्शन मत छोड़िएगा पोल पे, वरना आपको आ, जो वायर्स है ये गर्म होने की चांस रह जाते हैं और उसके साथ साथ देर से चार्ज होना और इसके साथ साथ माइलेज का जो प्रॉब्लम है वो भी आ सकता है। जब भी आप लोग बैटरी का कनेक्शन करते हैं उस टाइम पे नट बोल्ट को अच्छा से आप लोग कस लीजिएगा। अभी आप यहाँ पे स्किप करके मत जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो पे मैं आप लोगों को ये पांच बैटरी को चार्ज करने वाला जो चार्जर होता है वो चार्जर को भी दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे अच्छा से पहले नट को कस लेते हैं और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ये पांच बैटरी को चार्ज करने के लिए कौन सा चार्जर यूज़ करना है, ताकि आगे चल के आपको अच्छा माइलेज मिले जब आप पांच बैटरी का आपके E rickshaw पे कनेक्शन करते हैं। तो, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पांच बैटरी को चार्ज करने के लिए मैनुअल 60 वोल्ट की एक चार्जर रखा हुआ है और ये चार्जर सॉकेट को मैं बैटरी के साथ जोड़ रहा हूँ। अब देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे चार्जर सॉकेट को तो जोड़ दिया हूँ। यहाँ पे अब बैटरी का जो लाइट है वो भी आ चुका है, यानी बैटरी का कनेक्शन हमारा अच्छा से हो चुका है। अभी हमें इस चार्जर पे मेन लाइन को जोड़ना है। तो चलिए जल्दी से जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा चार्जर पे मेन लाइन आ चुका है। यहाँ पे आप एम्पियर आप देख सकते हैं, ये ऑन करने से यहाँ पे थर्टीन एम्पियर शो हो रहा है, थर्टीन, सिक्सटीन, नाइनटीन। सो इसी तरीके से आप आपके E rickshaw पे 5 Battery का कनेक्शन कर सकते हैं। आज की इस video पे मैं जिस तरीके से दिखाया हूँ इसी तरीके से। तो चलिए जल्दी से इस e loader को ऑन कर लेते हैं और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इस e loader की जो डिजिटल मीटर है यहाँ पे कितना वोल्ट शो होता है। तो आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिए क्योंकि इस मीटर पे 66 वोल्ट शो हो रहा है।
तो आप लोगों ने देखा आज की इस video पे मैं आप लोगों को 5 Battery का कनेक्शन करके दिखाया हूँ। I hope कि आज का ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो जरूर लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।